Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो class 12th English vistas book से चैप्टर नंबर 5 है should wizard hit mommy, जिसके जो लेखक हैं वो जॉन अपडाइक हैं। इसके हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर को आज कवर करेंगे और ये सभी क्वेश्चन आंसर्स एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है, In what way is Roger Skunk story similar and different from other Roger stories? कि जो रोजर स्कंक की स्टोरी जो जैक ने सुनाई थी जो को, तो वो किस प्रकार से दूसरे रोजर जो स्टोरीज वो सुनाता था तो उससे सिमिलर थी, लेकिन आखिर इस रोजर की स्टोरी में कुछ डिफरेंट भी था और वो डिफरेंट क्या था, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आंसर होगा कि Jack used to tell stories to Jo on Saturday afternoons to put her to sleep. अब जो जैक है वो हमेशा से ही स्टोरी सुनाता था जो को। सैटरडे आफ्टरनून की जो एक छोटी सी नैप होती है, यानी कि उसको सुलाना होता था उसे, तो उसको देने के लिए वो अक्सर उसे स्टोरी सुनाया करता था। He was doing it for the last 2 years and had made a story lines. अब वो ये काम जो है पिछले 2 साल से कर रहा था, तो इसी वजह से उसने अपनी एक स्टोरी लाइन बना ली थी। और ये जो स्टोरी लाइन उसने बनाई थी, क्योंकि उसका रोज़मर्रा का काम था, उसे रोज़ रोज़ जो को स्टोरी सुनानी पड़ती थी, तो इसी वजह से उसने एक शॉर्ट कट उसका ढूंढ लिया था। Every time there was a animal called Roger creature in the story. हमेशा ही उसकी स्टोरी में क्या होता था कि एक एनिमल या कोई एक पंछी वगैरह होता था जिसका जो नाम था हर स्टोरी में रोज़र हुआ करता था। और ये जो रोज़र नाम का जानवर था स्टोरी में, हु हैड अ प्रॉब्लम, उसके पास हमेशा ही कोई प्रॉब्लम हुआ करती थी। And he always went to the wise owl to take his advice. और वो हमेशा एक बुद्धिमान आउल के पास जाया करता था उससे सलाह लेने के लिए। तो होता क्या था स्टूडेंट्स कि जैक उसे हमेशा रोज़ एक ऐसी कहानी सुनाता था जिसमें कोई भी जानवर होता था, कोई पंछी होता था और उसका नाम हमेशा से ही रोज़र हुआ करता था। अब इस रोज़र के पास कोई एक प्रॉब्लम होती थी और वो अपनी प्रॉब्लम के लिए एडवाइस लेने के लिए अपनी हर स्टोरी में वो ऐसे ही बताता था कि वो एक बुद्धिमान आउल के पास गया एडवाइस लेने के लिए। The owl used to refer him to the wizard who with his magic spell solved his problems and charged money. अब वो आउल क्या करता था, वो हमेशा ही उसे एक जादूगर का पता बताता था और जो जादूगर था वो कुछ मंत्र बोला करता था और मंत्र के थ्रू वो उसकी प्रॉब्लम का हल निकालता था और उसके बाद उसके बदले में वो कुछ पैसे लिया करता था। तो ये एक जो रूटीन जो उसकी कहानी में हमेशा से ही लगा बंधा था कि एक रोज़र होगा, रोज़र नाम का कोई जानवर होगा, उसके पास कोई प्रॉब्लम होगी, वो एक बुद्धिमान आउल के पास जाएगा, आउल इसे जादूगर के पास भेजेगा और जादूगर कोई मैजिक मंत्र बोलकर उसकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देगा। There were creatures like fish, squirrel, chipmunk etcetera. अब इसके पास जो जानवर होते थे वो या तो फ़िश हो सकती थी या गिलहरी हो सकती थी या चिपमंक हो सकता था, यानी कि अलग अलग तरीके के जानवर उसकी स्टोरी में हमेशा रोल प्ले किया करते थे, लेकिन उन सभी का नाम क्या होता था? उन सभी का नाम रोज़र होता था। With minor problems and the wizard used to solve this problems quickly. अब ये जो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स होती थी, अब जो ये विजार्ड था ये इन प्रॉब्लम्स को बड़ी आसानी से, बड़ी जल्दी से दूर कर दिया करता था। Moreover they were not rejected और teased by their peer groups. अभी जितने भी जानवर होते थे इनके पास प्रॉब्लम तो होती थी, लेकिन इनमें से कोई भी जो जानवर था वो अपने दोस्तों के द्वारा ना तो ठुकराया गया था और ना ही उनके द्वारा सताया गया था। But Roger Skunk's problem was very characteristics of his species and was related to a moral issue. लेकिन जो इस बार रोजर स्कंक की जो प्रॉब्लम थी वो उसकी खुद की कुछ विशेषताओं को लेकर थी जो कि उसकी स्पीशीज़ में पाई जाती हैं, और ये एक मॉरल इशू था क्योंकि जो रोजर स्कंक होता है उसके पास से कुछ ऐसी स्मेल आती है, ये उसकी एक विशेषता होती है और ये स्मेल जो होती है बड़ी अजीब सी होती है। तो अब इस रोजर स्कंक की क्या प्रॉब्लम थी कि इसके पास एक बड़ी अजीब स्मेल आती थी और जिसकी वजह से ये एक मॉरल इशू था। His peers used to irritate him. अब उसके जो साथी थे उसको हमेशा चिढ़ाया करते थे, उससे चिढ़ते थे। Make fun of him and did not like to play with him. अब उसके साथ वो उसका मजाक उड़ाते थे, उसके साथ खेलना भी पसंद नहीं करते थे क्योंकि उसके पास से बड़ी गंदी सी एक स्मेल आती थी। But Skunk's mother made him understand that we should accept the qualities God has give us. लेकिन जो स्कंक्स की मदर थी उसने उसको ये समझाया कि हमें अपनी उन क्वालिटीज़ को हमेशा ही स्वीकार करना चाहिए जो कि गॉड ने हमें दी है। And we should not change our own personality because of others. और हमें अपनी खुद की पर्सनैलिटी को इस वजह से कभी भी चेंज नहीं करना चाहिए क्योंकि दूसरे चाहते हैं। क्योंकि अब रोजर स्कंक्स चाहता था कि उसकी गंदी बदबू जो है उससे दूर हो जाए और इसी वजह से वो एक विजार्ड के पास जाता है और विजार्ड उसे सुंदर सी गंध में बदल देता है। लेकिन अब जो स्कंक की मदर होती है वो नहीं चाहती कि उसके बेटे के पास से वो गंदी स्मेल आना बंद हो जाए, तो इसी वजह से वो उसे समझाती है कि हमें अपनी पर्सनैलिटी को स्वीकार करना चाहिए। तो इसी वजह से जो ये कहानी है स्टूडेंट्स, इसमें सारे ही जो सिमिलैरिटी क्या है, सिमिलैरिटी ये है कि कहानी के सभी जानवरों की तरह इसमें स्कंक का नाम भी रोजर होता है, लेकिन उन सभी जानवरों की दूसरी कहानियों में प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है, लेकिन इस कहानी में जो प्रॉब्लम है वो कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जो कि मॉरलिटी को शो करती है, खुद के व्यक्तित्व को शो करती है। तो इसी वजह से ये कहानी जो है दूसरे से सिमिलर भी है और लेकिन दूसरों के से सिमिलर होते हुए भी उनसे डिफरेंट भी है। तो स्टूडेंट उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से ही क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.